Hello everyone, very warm welcome to my YouTube channel study streamed by SA और आज का हमारा topic थोड़ा सा sensitive topic होने वाला है क्योंकि हमारे body organs से related आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसा disease है जो हमारी kidney को fail कर देता है kidney की जो functioning होती है उसको slow कर देता है तो ये एक type का chronic disease होती है जिसमें हमारी kidney पे असर आता है तो kidney तो main body organic filtration का अगर kidney पे किसी चीज़ का pressure आता है कोई disease हो जाती है तो body का filtration कोन करेगा अगर body का filtration नहीं होगा तो उस case में हमें बहुत सारी बिमारियां आ जाएंगी और kidney का किस तरीके से filtration तो kidney हमारी body की filtration का काम करती है kidney का function होता है कि blood को collect करके उसमें से कुछ impurities कुछ metabolic waste होता है जिसको out of body करना पड़ता है किस तरीके का metabolic waste हो सकता है कुछ salts हो सकते हैं कुछ और दूसरा type का जो कुछ urine हो सकता है ठीक है जिसको हमारी body absorb नहीं करती है जिसको निकाल देती है तो उन चीजों का filtration यानि कहां से blood से उन चीजों का filtration कराने का काम करती है kidney तो kidney मारा most filtration organ होता है अगर kidney में किसी type की disease आती है बिमारी आती है तो filtration कैसा हो जाएगा filtration हो जाएगा slow और धीरे-धीरे conditions जादा खराब होने लगेंगी बद से बतर conditions आ जाएगे और उस time पे बहुत सारी बिमारियां आपकी body में आ सकते हैं यानि कि जिसको भी kidney failure की problem या kidney जिसके भी kidney filtration की problem करती है उसको ये problems आ सकती है तो friends मारी chronic kidney disease जिसको CKD भी भोला जाता है chronic kidney disease means kidney functions get slowly जो kidney होती है वो functioning करना कम कर देती है slow कर देती है and worse with time और time के साथ साथ उसक्या होती जाती है और ज़्यादा उसकी जो conditions से वो बेकार होती जाती है if kidney disease worse जैसे जैसे जो kidney की condition से वो ज़्यादा खराब होती जाएंगी worse होती जाएंगी waste can be build to high level क्योंकि kidney क्या काम करती है filtration का काम करती है अगर filtration की process slow हो जाएगी तो जो body का waste है जिसको kidney filter करती थी देरे देरे उसका level increase होता जाएगा और उसके level increase होने से क्या आजाएंगी body में आजाएंगी बिमारी हमें कैसा feel होगा हमें बिमार feel होगा थकावट feel होगी and develop complications कैसे कैसे complications BP बढ़ जाता है anemia हो जाता है now damage की problem रहती है किसी भी type का stroke आ सकता है किसी भी type की जो नाउस होती है उसमें damage आ सकता है तो यह main किसकी वजह से होता है क्योंकि टाइप का disease हो जाता है जिसमें जो है हमारी किड़नी है वो filtration कम करना बन कर देती इसी वजह से यह सारी problems create हो जाती है अगर बात करें कि कि कौन से humans होते हैं कौन human beings living होते हैं जिनको सब उगर की बिमारी होती है या फिर जिनका बीपी हाई रहता है जिनको हाई बीपी की problem है cholesterol की problem है या फिर जो 65 years से ज़्यादा इस वाले जो older humans होते हैं older persons होते हैं उनको problem हो सकती है और हो सकती है कोई भी family history यानि के family में किसी को problem है तो भी क्या कराना चाहिए अगर family में इस टा पास भी आ सकती है क्योंकि जो genetic variation होती है वह मारी generation to generation vary कर सकती है और family में किसी को problem है तो होता है कई बार ऐसा ही कि वह generation to generation vary करते हैं चीज़ें तो इसके जो symptoms होते हैं चायडनेश हो सकते हैं ठकावट हो सकती है तो friends जैसे जो किसी भी टाइप की जो बिमारी होती है उसके starting मे almost सब के जो symptoms होते हैं almost same होते हैं दीरे दीरे जैसे जैसे बिमारी बढ़ती जाती है symptoms separate होना start हो जाते हैं तो जो इसका एक symptoms है tiredness की ठका ठका सा मैसूस होता है क्योंकि आजकल तो normal भी सब को ऐसा ही tiredness होती रहती है हर time क्योंकि ज़्यादा काम भी नहीं है फिर भी हम active नहीं है बिल्कुल lazy जो environment है वो है क्योंकि stress का depression की conditions है stress का environment है अच्छे से nutrition नहीं ले पाते balance diet follow नहीं करते exercises नहीं करते जिस वज़े से tiredness almost ही रहती है travel in sleeping सोने में दिक्कत आ सकती है उसको नीद आती है पर सोया नहीं जा सकता muscles cramping muscles में cramp आते रहेंगे swollen feet पैरों में Susan आ सकती है क्योंकि blood filter नहीं हुआ blood का proper जो कह सकते की transportation या filtration नहीं होता है dry and agginess यनि कि उसको body है जो dry हो जाएगी और reaching उसमें होना start हो जाएगी need to urinate more और ज्यादा से ज्यादा urine pass out करने की अर्ज रहती है तो अगर इसके treatment की बात करें तो एक process होती है जिसका नाम होता है dialysis जो artificial purification कराती है blood का जब किसी इंसान की kidney fail हो जाती है वो filtration करना बंद कर देती है तो उसको treatment treatment दिया जाता है dialysis treatment उस dialysis treatment में artificial तरीके से machines का use करके blood को filter कराया जाता है ताकि patient को कुछ time के लिए उसको filtration वाली process मिल्स के second option होता है transplantation आपके पास दो ही option दो से तीन option बज जाते हैं अगर first और second stage में उस चीज का पता नहीं लगता क्योंकि बहुत सारे ऐसे होते हैं जो regular body check-up नहीं कराते तो उनको पता नहीं लगता डारेक्ट उनको third foot जो भी last stage होती है उसमें जाके पता लगता है और तब जाने के बाद सिरफ दो ही हमारे पास process रह जाते हैं dialysis की या तो fit transplantation की process रह जाती है तो इसके जो prevention है उसके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं सबसे पहले तो जो हमारी diet होती है उसको nutritive diet होनी चाहिए बिल्कुल एकदम healthy खाना होना चाहिए उसके लिए daily exercises होनी चाहिए सबसे पहले lifestyle को improve करो lifestyle जैसे improve होता है तो healthy life आती है lifestyle के improvement से ही जो हमारी healthy life है वहीं से originate होती है जब हम खुद की body के लिए खुद को prepare रखते हैं